मेरा यही कहना है कि आ, हम किन्नर भी यही समाज के एक अंग है, यही समाज में रहते हैं। तो अब किन्नरों को दया नहीं चाहिए और किन्नरों को एक अवसर का समाज ही हमारा परिवार होता है। तो हम लोग कोई परिवार बाद में नहीं हम लोग कोई काम करेंगे, ना कोई भाई बाद में और कोई भैया भतीजा वाली बाद में, हम लोग समाज के लिए काम करेंगे।
जी बिल्कुल।
राष्ट्र प्रत्याशी होती हूँ तो सारे जितने भी पब्लिक है, जितने भी समुदाय के लोग हैं, वो डायरेक्टली हम लोग से जुड़। लॉकडाउन के समय में जो कोरोना काल इतना भयमारी चल रही थी, महामारी बीमारी चल रही थी, सब बड़े बड़े नेता लोग अपने घर में जाके छुप के बैठे थे।
बिल्कुल बिल्कुल। छुप के बैठे।
तो हम लोग रोड में आए थे अपने जान के पर से अपील है, यही अनुरोध है और मैं आप लोग से यही कहती हूँ कि समाज के एक हम लोग भी अंग है, एक बार हम लोग पे विश्वास करके देखिए, मुझ पे विश्वास करके देखिए।
बिल्कुल। नमस्कार, मैं हूं आर के निषाद और आप मेरे साथ देख रहे हैं दर्शक न्यूज़ 24। तो दोस्तों, आज हम मौजूद हैं प्रयागराज के बैराना चौराहा अंतर्गत इंद्रपुरी कॉलोनी में। तो आज हमारे साथ खास बातचीत के लिए हैं प्रयागराज की किन्नर अखाड़ा की महामंडलेश्वर कौशल्या नंद गिरि जी उर्फ टीना माँ। तो जैसा कि अभी हाल ही में माता जी ने एक फैसला लिया है कि इस बार प्रयागराज में महापौर का चुनाव माता जी लड़ने वाले हैं। तो इस फैसले के पीछे क्या प्रयोजन है और कैसे माता जी के विचार में आया कि महापौर का चुनाव लड़ना चाहिए। और जैसा कि बता दूं कि अभी तक प्रयागराज की जो महापौर थी वो आप जानते हैं कि कैबिनेट मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी जी की पत्नी। तो इस बार जो है माता जी ने भी फैसला लिया है कि इस बार महापौर का जो चुनाव है तो वो हम लड़ेंगे। तो क्या लगता है कि इस बार अभिलाषा गुप्ता नंदी जी को टिकट मिल पाएगा या फिर माता जी को मिलेगा, ये संशय का विषय है। तो बहुत सारी बातें जो है माता जी से करेंगे, बहुत सारी चर्चा करेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ खबरों में। और सबसे पहले हम माता जी से आप लोगों का परिचय करवाते हैं। माता जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है दर्शक न्यूज़ 24 पर।
जी नमस्कार और बहुत बहुत आपको धन्यवाद बेटा।
Thank you माता जी।
और मैं कौशल्या नंद गिरि टीना माँ बोलते हैं और किन्नर अखाड़ा की महामंडलेश्वर हूँ और Kinnar Kalyan board, transgender board, Uttar Pradesh सरकार की सदस्य हूँ।
जी, यानी कि भाजपा की आप पहले भी कार्यकर्ता, पहले से भी आप सक्रिय हैं भाजपा की कार्यकर्ता के रूप में।
मैं भाजपा के कार्यकर्ता भी हूँ और भाजपा के सदस्य भी हूँ और भारतीय जनता पार्टी के या हमारे ये भारतीय जनता की सरकार में मैं एक आ, किन्नर कल्याण बोर्ड की मैं सदस्य भी हूँ। तो मेरा यही कहना है कि आ, हम किन्नर भी यही समाज के एक अंग है, यही समाज में रहते हैं। तो अब किन्नरों को दया नहीं चाहिए और किन्नरों को एक अवसर का ज़रूरत है। यदि हमको भी अवसर मिलता है, यदि महिला पुरुष के जितना ही बराबरी का हम लोग का आ, सुप्रीम कोर्ट ने समानता का अधिकार दिया है, यदि हम लोग को भी समानता के अधिकार जब मिल चुका है, यदि हम लोग को भी अवसर मिलता है तो हम लोग जैसे महिला पुरुष जैसे समाज को और राष्ट्र को उन्नति के लिए, विकास के लिए काम कर रहे हैं। तो हम लोग भी किन्नर समाज भी मुख्य धारा में जुड़ के हम लोग भी समाज के और राष्ट्र के उन्नति के लिए काम करना चाहते हैं और उन्नति करेंगे, <laughs> विकास कर सॉरी। और मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि जब से हम लोग बचपन से अपना घर त्याग के जब आ, ये गुरु के आश्रम में आके रहते हैं तो समाज ही हमारे लिए परिवार होता है, तो समाज ही हमारा परिवार होता है। तो हम लोग कोई परिवार बाद में नहीं, हम लोग कोई काम करेंगे ना कोई भाई बाद में और कोई भैया भतीजा वाली बाद में।
जी बिल्कुल,
हम लोग समाज के लिए काम करेंगे, राष्ट्र के लिए काम करेंगे, ना कि हम लोग कोई परिवार के लिए एक काम करेंगे।
समाज
तो इसीलिए मेरे कहने के मतलब ये है कि हम लोग जब आ, समाज के एक अंग है तो समाज के दायित्व है कि हम लोग को भी एक अवसर मिलना चाहिए और सरकार आ, हम लोग के लिए आ, भारतीय जनता पार्टी और हमारे आ, योगी आदित्यनाथ जी जो हमारे मुख्यमंत्री है उत्तर प्रदेश सरकार की, और जो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किन्नरों को लेके या ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को लेके बहुत संवेदनशील है। उन्होंने अभी उत्तर प्रदेश में ट्रांसजेंडर बोर्ड बनाया, तो उसका मैं सदस्य भी हो हूँ। तो इसीलिए उनका कार्यशैली इतना अच्छा है, तो हमको हम बहुत आशावादी हूँ और मैं आशा करती हूँ कि भारतीय जनता पार्टी में हमको ज़रूर से ज़रूर टिकट मिलेगा और आ, देश को एक आ, एक अच्छा देश को संदेश जाएगा, समाज को एक अच्छा संदेश जाएगा।
संदेश जाएगा। जी
और मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि आ, ये प्रयागराज एक ऐसा ये महानगर है जहाँ पे यहाँ पे आस्था का भी बात होती है। तो हम लोग एक आ, मैं किन्नर अखाड़ा की महामंडलेश्वर हूँ और जूना अखाड़ा के भी महामंडलेश्वर हूँ।
जी। जी।
तो हम लोग जब यहाँ पे आ, कुंभ और माघ मेला, माघ मेला तो हर साल लगती है और कुंभ लगती है, तो इसके नज़रिया से देखें तो भी हम लोग यदि हम मैं प्रति प्रत्याशी होती हूँ तो सारे जितने भी पब्लिक है, जितने भी समुदाय के लोग हैं, वो डायरेक्टली हम लोग से जुड़ सकते हैं।
जी जुड़ सकते हैं।
और हम लोग इसके इस आध्यात्मिक या ये आस्था, ये आध्यात्मिक ये नगरी है, तो इसका और अच्छे से विकास कर सकते हैं।
जी विकास
और मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहती हूँ कि मैं सबसे पहले विकास के मुद्दे को उठाऊंगी, क्योंकि विकास करना है, विकास को आगे बढ़ाना है।
जी
जैसे नाली है, खड़ंजा है, स्वच्छता है, और हमारे प्रयागराज जो ज़िला है वो स्मार्ट सिटी में भी आता है।
जी
तो अभी इस स्मार्ट सिटी के नाम घोषणा हुआ है, अभी काम बहुत अधूरा है, काम बहुत करना है, उसको मैं ज़्यादा बल दूंगी और उसमें ज़्यादा काम करूंगी कैसे स्मार्ट सिटी बनाया जाए।
जी।
तो जैसा कि माता जी ने बताया कि ये किन्नर कल्याण बोर्ड की सदस्य भी हैं और साथ ही भारतीय जनता पार्टी की भी एक सदस्य हैं, सक्रिय सदस्य हैं। तो इस तरह माता जी ने उम्मीद जताई है कि हो सकता है उनको भारतीय जनता पार्टी टिकट दे। अगर भारतीय जनता पार्टी इस बार उनको महापौर का टिकट देती है तो महामंडलेश्वर कौशल्या माता जी किस तरह से विकास करेंगी और किस तरह से विकास की जो गतिविधियां हैं उनको आगे लेकर जाएंगी, उनको मुखर करेंगी, तो वो आप लोगों ने सुना। और मैं अपने विचार से एक बात आप लोगों से बताना चाहता हूं कि आए दिन आए दिन अक्सर आप लोग देखते होंगे कि किन्नर लोग जो होते हैं उनका जो काम होता है कि घर घर जाना और जो उनके यजमान होते हैं उनके पास जाना और जो यजमानी जो मांगी जाती है वो लेना, दुकानों पर जाना, यानी कि जगह जगह जाना, जितने भी शुभ काम होते हैं उन सारे शुभ अवसरों पर जाना, बारात हो या फिर मान लीजिए कि बरहों हुआ, मुंडन हुआ, छेदन हुआ, कोई भी शुभ कार्य होता है तो उसमें ये लोग जाते हैं। तो आप लोग समझ सकते हैं कि घर घर जाने वाला व्यक्ति बहुत अच्छी तरह से प्रत्येक घर की संवेदना, प्रत्येक घर की पीड़ा और प्रत्येक घर का वो कष्ट जानता है जो इन लोगों ने अपनी नज़रों से देखा है। तो इस तरह से इनका कहना है कि अगर हमें टिकट मिलता है तो जीतने के बाद हम प्रयागराज महानगर को विकास की मुख्य धारा से जोड़ेंगे और साथ ही प्रयागराज हमेशा से अध्यात्म और आस्था की नगरी रही है, तो हम अध्यात्म और आस्था को भी अच्छे से मेंटेन करेंगे और अच्छा विकास करेंगे, जिससे कि प्रयागराज जैसा कि अध्यात्म और आस्था की नगरी है तो उसमें और चार चांद लग पाएँ। तो माता जी से और अभी हम बातचीत करते हैं, उनसे जानेंगे कि दरअसल माता जी के मन में ये विचार कैसे उत्पन्न हुआ और कब से आया। तो माता जी, आपके मन में ये विचार कैसे आया, ये ख्याल कैसे आया, या फिर कोई ऐसा आपने कोई ऐसा मंजर देखा हो सामने से कि आपको लगा हो कि उससे प्रेरित होकर आपको लगा हो कि नहीं, हमें भी जो है चुनाव लड़कर लोगों का कल्याण करना चाहिए?
नहीं आ, मैं ये सोचती हूँ कि आ, अभी नहीं, आप इतिहास गवाह है। दो हज़ार में देखिए गोरखपुर में आशा मेयर भी चुनाव लड़ी थी मेयर के पद में और भारी मतों से उन्होंने विजय हासिल किया था और उन्होंने बहुत काम किया गोरखपुर में।
जी बिल्कुल, हाँ,
आप चाहे एमपी में जाके देखिए, विधायक विधायकी के उन्होंने सीट लड़ी थी शबनम मौसी ने, उन्होंने भी भारी मतों से जीता था। तो ये इतिहास है किन्नर लोग, और किन्नर लोग खाली आप बधाई मांगने वाला काम या घर घर जाके आशीर्वाद देने वाला काम यही ना रह गया। किन्नर लोग हर हर आ, हर पहलू पे आ, सोचना शुरू करें और उसमें सक्षम है।
पहलू पे सोचना सोचना शुरू।
तो हम चाहती हूँ कि एक समाज को एक नया संदेश देने के लिए एक समाज भी बदलाव चाहता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
खाली वही समाज खाली बधाई मांगना और घर घर जाके आशीर्वाद देना, ये तो हमारा परंपरा है ही है, ये काम तो करेंगे, मगर इससे भी हट के समाज के में हिस्सेदारी लेके समाज के दायित्व को निर्वाह करना, ये समाज, ये पब्लिक देखना चाहते हैं। जैसे 2014 में नालसा जजमेंट में पारित हुआ हम लोग का, सुप्रीम कोर्ट द्वारा नालसा जजमेंट पारित हुआ, तभी से हम लोग का समानता का अधिकार मिला, हम लोग को एक अलग से पहचान मिला थर्ड जेंडर करके, ठीक है।
मिला। जी।
तभी से हम लोग ने 2016 में आ, किन्नर अखाड़ा का किन्नर अखाड़ा स्थापित किया और ये भी एक क्रांतियाँ था, क्योंकि हम लोग कहीं ना कहीं अपने धर्म से भी बेमुख हो गए थे, तो अपने धर्म में आने के लिए हम लोग ने बहुत संघर्ष किया और देश के आज़ादी के सत्तर साल भी हम लोग आज़ाद नहीं थे।
जी। जी।
जब हम लोग सुप्रीम कोर्ट के दरवाज़ा खटखटाए तब जाके हम लोग को आज़ादी मिला और सुप्रीम कोर्ट ने वो जजमेंट सुनाया, नालसा जजमेंट, तभी से हम लोग आज़ाद हुआ। तब हम लोग का अलग से एक थर्ड जेंडर करके एक कॉलम आया, हम लोग का पहचान मिला।
पहचान।
तो ये हमारा संघर्ष संघर्ष का ये इतिहास है। तो हम लोग संघर्ष करना कभी भी नहीं छोड़ा, तो आज भी संघर्ष कर रहे हैं और समाज को ये बताना चाहते हैं कि हम लोग भी इस समाज के अंग हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
यदि हम लोग समाज में आशीर्वाद देने वाला काम, बधाई मांगने वाला काम कर सकते हैं, तो समाज में हम लोग एक नेता बन के समाज के विकास के लिए भी हम लोग काम कर सकते हैं।
बिल्कुल।
एक डॉक्टर बन के समाज सेवा कर सकते हैं, जनता के सेवा कर सकते हैं।
जी, बिल्कुल।
हर चीज़, हर विधा में हम लोग आगे आगे जा सकते हैं।
हर पहलू पे, बिल्कुल, बिल्कुल।
यदि नज़रिया बदलने का ज़रूरत है, सोच बदलना का ज़रूरत है।
ज़रूरत।
तो मैं यही, ये भी एक आ, ये एक राजनीति राजनेता बनना भी एक समाज सेवा का काम है कि जनता के ही, जनता के चुने हुए प्रतिनिधि, जनप्रतिनिधि ही जाके सदन तक अपना आवाज़ रखते हैं, क्योंकि वो जनता के आवाज़ बन के जाते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। आवाज़ रख बिल्कुल।
तो हम हमको यदि ये सौभाग्य मिलती है तो मैं एक एक जन का मैं आभार व्यक्त करूँगी और मैं उन सब का काम करूँगी। एक एक मोहल्ले में जाऊँगी, एक एक घर में जाऊँगी। आप देखे होंगे कि मैं इतना धर्म के गद्दी में बैठने के बाद भी, एक महामंडलेश्वर होने के बाद भी मैं एक एक घर, एक एक गली में जाती हूँ और जन सेवा करती हूँ, ना कि मैं खाली धर्म का प्रचार करती हूँ।
बिल्कुल, बिल्कुल। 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 बिल्कुल।
धर्म का प्रचार तो हम धर्म के गद्दी में हो तो मैं करती हूँ, मगर जन सेवा भी करती हूँ मैं, चाहे महिलाओं के लिए हो, चाहे विकलांगों के लिए हो, चाहे कोई भी कोई भी उत्पीड़न हो, उसके लिए मैं आवाज़ उठाती हूँ।
बिल्कुल।
आप मीडिया वाले से कुछ भी छुपा नहीं है। आप चाहे देखिए लॉकडाउन के लॉकडाउन के समय में जो कोरोना काल इतना भयमारी चल रही थी, महामारी बीमारी चल रही थी, सब बड़े बड़े नेता लोग अपने घर में जाके छुप के बैठे थे, तो हम लोग रोड में आए थे, अपने जान के परवाह नहीं किए, हम लोग रोड में आके सेवा किया।
बिल्कुल माता जी, हम साक्षी हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। छुप के बैठे। बिल्कुल।
चाहे बाढ़ आया था, चाहे उसमें भी हम लोग घर घर जाके राशन बांटे, और चाहे देखिए वृद्धाश्रम में भी हर हर महीना मैं जाके वहाँ सेवा करती हूँ।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये सेवा भाव है और हम आ, हम चाहती हूँ कि काम बोलता है, नाम से ज़्यादा कर्म पे मैं विश्वास करती हूँ, कर्म पे विश्वास करती हूँ।
बिल्कुल।
तो कर्म करने वाला इंसान कभी इंसान का कभी भी हार नहीं होता है, कर्म करना चाहिए। तो ये एक आ, सेवा करने का मौका मिल रहा है।
बिल्कुल।
तो हमको यदि भारतीय जनता पार्टी हमको टिकट देते हैं तो उनका जो भी एजेंडा है, जो भी उनका जो उनका नियम कानून है, उसमें मैं खरी उतरूंगी और पूरा पूरा हंड्रेड परसेंट हम दूंगी।
बिल्कुल।
और जनता को मैं आ, आप सभी मैं जनता को विश्वास दिलाती हूँ कि यदि हमको टिकट मिलती है, यदि हम जीतती हूँ तो पूरा पूरा एक एक नाली, एक एक खड़ंजा, एक एक ये स्मार्ट सिटी जो है, जो भी है, और जो हमारा कुंभ और माघ मेला लगती हैं, उसके लिए मैं पूर्णतः अपने को पूरा हंड्रेड परसेंट दूँगी और पूरा पूरा काम करूँगी।
जो भी समस्याएं हैं, बिल्कुल। जैसा कि अभी थोड़े दिन पहले माता जी प्रयागराज में डेंगू का कहर छाया था और डेंगू कैसे उत्पन्न होता है ये आप भली बात जानती हैं। उस पर भी बहुत सारे सवाल उठे थे कि ये भी एक प्रकार से लापरवाही है, यानी कि मच्छरों के लिए दवाओं का छिड़काव न करना, नालियों की साफ़ सफाई न करवाना, या तमाम तरह की इस तरह की समस्याएं जो है आ रही थी। तो क्या आपके विचार में ऐसा चलता है माता जी कि हम जीतने के बाद जो है कभी कोई ऐसी समस्या नहीं होने देंगे जिससे कि आम जनता हमारी परेशान हो?
ये तो सब कोई दावा करते हैं नेता लोग कि हम ऐसे कर देंगे, वो कर देंगे, मगर मैं आ, दावा नहीं करती हूँ।
करके दिखाऊंगे।
मैं जब करूँगी तभी बोलूँगी, अभी नहीं कहूँगी।
<laughs> बिल्कुल।
मैं ये <coughs> सॉरी मैं यही कहूँगी कि यदि वो दिन आता है, यदि हमको टिकट मिलती है भारतीय जनता पार्टी से, तो निश्चित तौर पे समाज का विकास होगा और एकदम चारों तरफ हमारे जो भी ज़िला है, एक एक वार्ड में जाके मैं काम करूँगी।
बिल्कुल।
और पूरा हम जब आप लोग उस समय के बाद है तो फिर हम बाद ही में ये सारा बातें बताऊंगी।
बाद
वादा करने से कोई मतलब नहीं है।
पहले हम उस मुकाम तक पहुँच।
हाँ, मुकाम पे मुकाम पे पहुंचना चाहिए और हम काम करके दिखाऊंगी। मेरा काम कर्म है, मैं कर्म करके अपना दिखाऊंगी।
बिल्कुल बिल्कुल माता।
जी।
और जैसा कि माता जी ने बताया कि घर छोड़ने के बाद पूरा का पूरा समाज, चाहे वो किसी धर्म या जाति या किसी मजहब से विशेष हो, हमारे लिए मायने नहीं रखता। और जिस दिन हम अपने घर का परित्याग करते हैं उस दिन के बाद पूरा गांव, पूरा शहर और पूरी दुनिया हमारा परिवार होती है, पूरा समाज हमारा परिवार होता है और हम उनके होते हैं। तो इस तरह से जीतने के बाद माता जी का कहना है कि हम पूरी तन्मयता से और पूरी श्रद्धा से, पूरी निष्ठा से अपने अपने शहर का विकास करेंगे, चाहे वो किसी मुद्दे को लेकर हो। तो इस तरह से आप लोग देखते हैं कि आम तौर पर जो आप लोगों ने देखा होगा कि किन्नर बधाई लेते हैं या कुछ करते हैं, लेकिन आप लोगों ने ये नहीं देखा कि फिर उसका व्यय कहाँ करते हैं। तो उसका भी अभी यहाँ पर व्याख्यान माता जी ने किया। वृद्धाश्रम और तमाम असहाय गरीब मजलूमों बेसहारा लोगों को दान देना, उनकी मदद करना, तो ये होता है। तो इस तरह से माता जी का जो है, जो इस बार प्रण है वो है चुनाव लड़ने का, वो भी प्रयागराज महानगर से महापौर का। तो देखना ये होगा कि क्या माता जी की ये शर्तें मंजूर हो पाएंगी, उनकी ये उम्मीदें पूरी हो पाएंगी या नहीं। तो एक बार माता जी से हम जो है पूछते हैं एक लास्ट और आखिरी सवाल। माता जी, सबसे मतलब अभी तक जो बातें हुई वो तो आम तौर पर आपने बातें की, आपने बताया कि आप चुनाव को लेकर जो है किस तरह से आप सोचती हैं और फिर आपने अपना विचार व्यक्त किया। तो आप अपने क्षेत्रीय जनता से क्या कहना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगी?
मैं आ, अपने आ, जितने भी हमारे आ, जनता है, मैं उनसे यही अनुरोध करूंगी कि आपने बहुत बार सबको वोट दे के देख लिया, महिलाओं को भी देख लिया, पुरुषों को भी आपने मेयर बनाया। एक बार किन्नर किन्नर समुदाय भी आपकी आप ही की कोख से पैदा हुआ है, आप ही के घर के आंगन के बच्चा है, हम लोग कहीं बाहर के नहीं हैं, आप ही के समाज के हैं।
बिल्कुल,
एक बार हम हमारे पे विश्वास करके देखिए, हम आपके विश्वास पे खरी उतरूंगी। आपका एक एक आ, एक एक मोहल्ले, एक एक वार्ड का हम विकास करूंगी। मैं यही आप लोग से कहती हूँ कि एक बार विश्वास करके देखिए, क्योंकि हम आ, किन्नरों के लिए, हमारे लिए कोई भाई नहीं है, कोई परिवार नहीं है। हमारा जो भी भाई है, जो भी परिवार है, जो भी बहन है, जो भी माँ बाप है, आप हो, आप समाज हो, आप जनता हो, तो आपके विश्वास करूंगी।
वो समाज।
जैसे आपने आ, किन्नर अखाड़ा को इतना प्यार दिया, इतना मान दिया, सम्मान दिया, इतना अपनत्व दिया, ऐसे ही हमको एक बार विश्वास करके देखिए, आपके विश्वास में मैं हंड्रेड परसेंट खरी उतरूंगी। जी
और माता जी एक बात और अभी अभी मेरे दिमाग में उत्पन्न हुई, जो महामंडलेश्वर यानी कि आचार्य महामंडलेश्वर जी हैं, लक्ष्मी नारायण त्रिपाठी जी, तो क्या ये मैसेज उन तक पहुंच पाया है या फिर अभी उनको जो है बताने में आप थोड़ा सा सा
हाँ, उनको पता है, उनको पता है, उनको मैं बता बता भी चुकी हूँ कि नहीं, उन्होंने कहा कि बहुत अच्छी बात है, है ना।
बता चुके, उनकी क्या राय आपको मिली? सहमति?
तो पहले भी आप जानते होंगे कि आम आम आदमी, आप आदमी है ना, आप आदमी पार्टी के तरफ से अभी सांसदीय में भी हमारे भवानी महामंडलेश्वर लड़ाई उन्होंने लड़ी थी।
हाँ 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 बिल्कुल, हाँ हाँ
तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये हम कहें ना, ये जनता की सेवा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
सेवा भाव से यदि इसमें लगो तो ये इससे अच्छा सेवा कुछ नहीं है। तो ये सेवा भाव से आ, हमारे नरेंद्र मोदी जी भी कहते हैं कि मैं आ, चौकीदार हूँ, तो ये बात है। तो चौकीदार मतलब कोई वो सरदार नहीं है, वो चौकीदार बन के इस जनता की सेवा कर रहे हैं, तभी जनता उनको इतना प्यार कर रहे हैं।
बिल्कुल।
और मैं भी यही कहती हूँ कि मैं भी चौकीदार बन के आप लोग के समक्ष आना चाहती हूँ। और हमारा भारतीय जनता पार्टी के नारा भी है, सबका साथ सबका विकास।
सबका विकास।
तो एक बार आप लोग साथ दीजिए, एक बार विकास करके देखें।
बिल्कुल।
मेरा यही आप लोग से अपील है, यही अनुरोध है।
बिल्कुल।
और मैं आप लोग से यही कहती हूँ कि समाज के एक हम लोग भी अंग है, एक बार हम लोग पे विश्वास करके देखिए, मुझ पे विश्वास करके देखिए, अब मैं भी आपके विश्वास में हंड्रेड परसेंट खरा उतरूंगी।
बिल्कुल।
जी।
तो ये आप सुन रहे थे प्रयागराज की किन्नर अखाड़ा की महामंडलेश्वर टीना माँ जी को। तो इस बार टीना माँ जी के क्या विचार है प्रयागराज महानगर से चुनाव लड़ने के लिए, तो आपने सुना और आपने देखा कि इस बार जो उनकी रुचि है वो पूरी के पूरी तरह से चुनाव में उतरने की है और अगर उनको टिकट मिलता है तो किस तरह से वो विकास करेंगी और क्या है उनकी विचारधारा, तो सारी बातों से आप लोगों को रूबरू करवाया। तो आशा करता हूँ ये खबर आप लोगों को बेहद पसंद आई होगी। तो इस तरह की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए दर्शक न्यूज़ 24। अपने सहयोगी अमित सिंह पटेल के साथ मैं आर के निषाद, हर खबर आप तक।